हलो दोस्तों नमस्कार मैं ग्रामिन कृषिधरसन में आप सभी को स्वागत करता हूँ मैं आपका क्रिषि दोस्त राजकुमार आज हम बात करेंगे यहाँ पे बर्वट्टी की फसल की जी हां दोस्तो ठंडियों की मौसम में बर्वटी की फसल साइद नहीं होता यह सब का कहना है लेकिन हमने आचिनोती को पार करके दिसंबर की पांच तारिक है आज और हम ठंडियों की मौसम की बर्वटी की वीडियो बना रहे हैं तो मैं बात करूँगा ठंडियों की मोसम में कैसे उगाते खुले खेत के नीचे अधिकांक्स भगवान ने यही साइद प्रकृति का नियम है कि समय के हिसाब से बोना चाहिए और समय के हिसाब से हर फल फलवार होती है आप कई भी साइद यही मानना होगा लेकिन ऐसा नहीं ह जो कातिक की सिजन में होती है केवल वही होती है उसके अलावा कुछ और नहीं होती है लेकिन यहाँ पे दो फुट की लंबाई आगे आपको दिखाऊंगा मैं दो फुट की लंबाई तक की वरवट्टी यहाँ पे हम उगा रहे हैं तो यह इसका मुमकिन कैसे हुआ मैं अगर सब्सक्राइब नहीं किया है नए दोस्त हैं आज तो आप जरूर कीजिएगा दोस्तों और मेरी मेरी मेहनत के लिए एक लाइक जरूर दीजिएगा धनेबाद आगे बने रहे हैं आम तोर पे जो किसान है बारिस की सिजन में बेड़ बनाके बरवटी की बुवाई नहीं करते हैं लेकिन ऐसा नहीं कि थंडी की सिजन में भी ऐसा है ठंडी की सिजन में आप सभी को बेड़ बना के ही बोना चाहिए यह कंपल सरी है मैं अपनी एक्सप्रियंस में आपको तीन बातें नोट करवना चाहता हूँ इससे होने वाली फाइदे एक नमर सूरज की किरन बेड़ पर पढ़ने पर ठंडियों की मौसम में दूसरी जगा जो टेंपरेचर बना हुआ रहता है बेड़ बनाने के बोने से उस जगे में कम से कम टेंपरेचर हाई रहने की कारण बरवटी की फसल को इससे लाब होती है दूसरा नमर जिस जगे में सूरज की किरन पढ़ती है और नीचे अगर किसी भी चीज का जड़ है तो देखिए वहाँ पे फलों की बृद्धी ज्यादा होगा फूलों से डाइरेक फल वनेंगे और पेड़ों पे भी ज्यादा फूल लगेंगे जिस से सीधी फाइदे अगर वहाँ पे डालकर सीचाई की जाए तो सीधी जड़ों में इसकी फाइदे पहुंचती है और पानी का भी बच्चत होती है और सीधी जड़ों में आपके विटामिन की तक तो पहुंचने के कारण सीधे लावा आपको मिलती है लेकिन आपको ध्यान रखने वाले अगर इस प्रकार सिचाहे करोगे तो बराबर बरबटी की फसल बड़ी होगी लंबी होगी और फूल भी जादा लगे कि फल भी जादा होंगे साथ साथ में बीच बीच में आप जो अभी जंगल की तरफ देख रहे हैं ये खरपतवार नहीं है यहाँ पे हमने सरसो की फसल ले थी जो की हम उठा चुके हैं अब सरसो की फसल हम लगाने की जो कारण मैं आपको बता दूँ देखिए जिस जगे में सरसुकी फसल जब उखाडेंगे तो वहाँ पे छेदर बनेगी और छेदर के द्वारा हवा और सुरच की रोसनी पढ़ने से यहाँ पे जड़ों की बिकास होगी और फल फूल में ज़्यादा प्राप्ती होगी किसान मित्रों मैं आप सभी से बता दूं कि बरबटी की फसल कोई भी महीने में की जा सकती है कुछ तरीके जो टिप्स है मैं आपको इसी वीडियो के माधियम से भी बता रहा था और बताऊंगा आगे भी यह जो पोस अभी आग देख रहे हो मेरे बरबटी की पीछे के इससे से ज़्यादा हवा आती है जिससे मैंने सीम की फसल उसमें लगाई है सिम की फसल में हवा का कोई प्रभाप नहीं होता कोई टेंशन नहीं है इसी लिए ठंडी की सिजन में होने वाली है यहाँ पे बहुत बढ़िये से मैं दिसंबर में प्रोड़क्शन ले रहा हूँ पांच प्रकार की प्रजातिया मैंने लगाई है जिसमें से एक प्रोड़क्शन यह है और यह बहुत ज़्यादा फलवार करती है मैं आगे जागे इसके बारे में स्पेशलिस ज़्यादा बताने वाला हूँ बढ़िया से इसी फसल के सामने मैंने दूसरी जो अभी खतम हो चुकी बरबेटी हुआ आपको दिखाना चाता हूँ देखे हर एक महिने में हम ले सकते हैं यह जो आप देख रहे हैं इसी फसल के सामने वही वीडियो में कट नहीं है बिल्कुल यहाँ पर देखे यह इस समय में तोड़ाई खतम हो चुकी लगबग और यहाँ पर यही जगे में कम से कम मैं एक महिने आगे का दिखाऊंगा 15 से 20 किलो प्रोडक्शन ले रहा था एक साइड से एक लाइन में और दोनों साइड से अगर एक लाइन की मैं कहूं तो लगबग 25 से 30 किलो के आसबास मैं फल लेता हूं यहाँ पर 4 से 5 दिन के अंतराल पर मुझे तोड़ाई करनी होती थी यहाँ पर बीच में लंबे डिजाइन के भी हमने फसल को लगाया था जो यूटूब में मैंने पहले बीच जमीन की तयारी या कंपोस्ट की तयारी या बीच को कैसे रख रखाओ करनी होती है बीच प्रबंदन उसकी वीडियो जब बनाये थे वो कमसे कम मार्च अपरेल की फसल था उसी मार्च अपरेल की फसल के बाद में मैंने इस जगे में इसकी बवाई की है या अभी दिसंबर तक ले जाएगी मुझे और दिसंबर जो आपने पहले देख ये आए थे वो लंबी-LEंबी फसल वहाँ पी December में लग रही थी तो आपको यही बताना चाहूंगा मैंने पिछले एक साल से बरबटी को इस प्रकार से पकड़ के रखा है और ये आमदानी लगातार मुझे दे रही है मैं अधुनिक प्रकार से करता हूँ यहाँ पर देखे कोई जमीन में इस प्रकार के ब बरबटी दिखाया था मेरे किसानवायो आप सब की फाइदे के लिए एक बात बता दू अगर देर सारे मुनाफ़ा आपको मिलेगी बरवट्टी की फसल बोने से लोबिया की फसल से और मैं भी आसा करता हूँ जो डिस्प्ले में फिलाल देख रहे हैं यह फरवरी मन तक मैं प्लॉकिंग कर पाऊंगा और यह खतम होते होते मैं फिर दूसरी प्रोडक्शन तयार कर पाऊ तो आप सबने बहुत घोर से देखा इस वीडियो को उसके लिए बहुत बहुत दरनेवाद आने वाले दिन में यह चैनल आप सबको एक ही करके जानकारी लेकर आता रहेगा टेक्निकली इंफॉमेशन दोस्तों और मैं फिलाल इस्टोवेरी फार्मिंग की तयारी कर रहा प्लेलिस्ट में जाकर देखना ना भूलेगा और अंत में इतना ही कहना चाहूंगा दोस्तों यह चैनल आगे बढ़ा सकती है आपको लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर दिजिएगा दोस्तों मैं फिलाल किसी दमदार